नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि और आप देख रहे हैं DESI DRIVING SCHOOL। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपकी गाड़ी Overheat हो जाती है तब आपने क्या करना है। तो हमने इसको दो पार्ट में डिवाइड करा है, दो सिचुएशन हमने बनाई हुई है। पहली सिचुएशन जिसमें आप गाड़ी हाईवे पे चला रहे हैं और आपकी गाड़ी प्रॉपर स्पीड में चल रही है। स्पीड में चल रही है इसका मतलब आपकी गाड़ी में प्रॉपर एयर फ्लो आ रहा है। और दूसरी सिचुएशन, आप ट्रैफिक में फंसे हुए हैं और आपकी गाड़ी में कोई एयर फ्लो नहीं हो रहा है और आपकी गाड़ी ऐसी कंडीशन में ना वो चल सकती है, ना वो रुक सकती है, ना आप अपनी गाड़ी को वहाँ पर ऑफ कर सकते हैं। दोस्तों, जनरली हमें overheating का पता तब चलता है जब डैशबोर्ड में हमारी वार्निंग लाइट आ जाती है या फिर हमारा coolant टेम्परेचर गेज की जो लाइट है वो हीट की तरफ बढ़ती हुई जाती है, तब हमें पता चलता है कि हमारी गाड़ी जो है Overheat हो रही है, वो प्रॉपरली कूल नहीं हो रही है। तो हम पहली सिचुएशन की बात करें, अगर उस सिचुएशन में अगर हमारी गाड़ी Overheat हो रही है तो पक्का कुछ ना कुछ Cooling सिस्टम के पार्ट्स में प्रॉब्लम है। और Cooling सिस्टम के जो पार्ट्स हैं उनके बारे में जानने के लिए आप आई बटन में जाके मेरी उस वीडियो को देख सकते हैं जिसमें मैंने आपको Cooling सिस्टम के बेसिक कॉन्सेप्ट को बताया है, Cooling सिस्टम कैसे काम करता है और Cooling सिस्टम में क्या-क्या पार्ट्स आते हैं। तो आप अगर ठीक-ठाक स्पीड में गाड़ी चला रहे हैं और फिर भी आपके उसमें coolant overheating की वार्निंग आती है तो आपने अपनी गाड़ी सबसे पहले साइड पर लगानी है और साइड पर लगाने के बाद सबसे पहला आपका काम है आपके coolant लेवल को चेक करना। अगर आपका coolant लेवल अगर लो हो जाता है और आपके पास उस टाइम पे coolant अवेलेबल नहीं है तो आप पानी डालकर काम चला सकते हैं। आप वर्कशॉप तक उसको पानी डालकर ले जा सकते हैं। ये एक इमरजेंसी सिचुएशन में आप ऐसा कर सकते हैं। पानी को लॉन्ग टर्म इसलिए यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि पानी के होते हैं कुछ ऐसे नुकसान जिसको मैंने एक वीडियो पे आपको बताया था, जो वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में दे दिया है। और दूसरी चीज़ आपकी चेक करने वाली है लीकेज। आप radiator के पाइप्स को देखिए और engine से जो radiator में कनेक्ट हो रहा है, चाहे वो ऊपर वाला पाइप हो या नीचे वाला, उसमें कोई लीकेज नहीं होना चाहिए। अगर आपका लीकेज है तो आपका coolant लेवल डाउन हो जाएगा, जो कि जिससे प्रॉपरली आपकी गाड़ी हीट ट्रांसफ़र नहीं कर पाएगी आपके radiator तक engine से, और आपकी गाड़ी Overheat होगी ही होगी। और तीसरी चीज़ आपने चेक करने वाली है, आपके radiator के फिन्स के आगे कोई ब्लॉकेज ना हो, कोई कीचड़ ना जमा हो। आजकल बारिश के सीज़न चल रहे हैं जिससे कि हम कीचड़ पे अपनी गाड़ी चढ़ा देते हैं या फिर गहरे पानी में अपनी गाड़ी ले जाते हैं, जिससे कि ब्लॉकेज हो जाता है हमारा radiator आगे की तरफ से, तो वो भी देखना ज़रूरी है, क्योंकि वो भी अपनी आपके radiator को प्रॉपरली कूल नहीं होने देता, उसमें प्रॉपर एयर सप्लाई नहीं हो पाती, जिससे कि आपका coolant ठंडा नहीं हो पाता। तो ये चीज़ भी आप चेक कर सकते हैं। ये जो प्रॉब्लम मैंने आपको बताई थी ये छोटी मोटी प्रॉब्लम्स है, आप इसको खुद सही भी कर सकते हैं और या फिर ऐसा कर सकते हैं जिससे कि आपकी गाड़ी सर्विस सेंटर तक पहुंच जाए। और लेकिन अगर आपकी फ़ैन की मोटर ख़राब हो जाए, वाटर पंप ख़राब हो जाए, या फिर coolant टेम्परेचर वाला सेंसर ख़राब हो जाए, या फिर थर्मोस्टेट वॉल आपकी ख़राब हो जाए, तो आप उसमें कुछ नहीं कर सकते। आपके मैकेनिक के पास आपको ले जानी पड़ेगी, या तो आप अपनी गाड़ी टो करके ले जाइए या फिर किसी मैकेनिक को वहाँ पर बुला के ये सब चीज़ें ठीक करवा लीजिए। हम बात करते हैं दूसरी सिचुएशन की। दूसरी सिचुएशन में एक ऐसा सीन है कि आप 400-500 किलोमीटर आप गाड़ी चला के आ रहे हैं काफ़ी लंबे टूर से, और आप ऐसी सिटी में आके फंस गए हैं जहाँ पर ट्रैफिक है और वो ट्रैफिक इतना लंबा है कि आपको दो से तीन घंटे आपको ट्रैफिक के अंदर फंसे हुए हो जाते हैं, और ना आप गाड़ी को बंद कर सकते हैं, ना आपकी गाड़ी प्रॉपर स्पीड से चल पाती है जिससे कि प्रॉपर एयर फ्लो आता रहे। तो आप चलाते हैं बिल्कुल धीरे धीरे स्लो स्पीड में गाड़ी और आपका इंजन रहता है स्टार्ट, तो और ऊपर से इतनी भयंकर गर्मी पड़ रही है और आपने एसी ऑन कर रखा है। ये सारी सिचुएशन काफ़ी फेवरेबल है आपकी गाड़ी को इंजन को Overheat करने के लिए। तो आपने सबसे पहले इस सिचुएशन में अगर आपकी गाड़ी Overheat होती है तो सबसे पहले अपने एसी को ऑफ करना है, आपके इंजन से एक्स्ट्रा लोड हटाना है। उसके बाद अगर फिर भी आपका overheating का मार्क्स जाता नहीं है तो फिर आपने अपने हीटर्स को ऑन करना है फुल ब्लोअर स्पीड में, जिससे कि coolant की सारी हीटिंग हीटिंग कॉइल के थ्रू आपके केबिन में आ जाए। ये काफ़ी मुश्किल है गर्मियों के दिनों में करना और काफ़ी परेशानी भी होगी आपसे, मैं समझ सकता हूँ, लेकिन आपको करना पड़ेगा मजबूरी में, आपकी गाड़ी को कूल करना है तो। तो सारी जो कूलिंग है, कूलिंग का सारी जो हीटिंग है, हीटिंग का मैक्सिमम पार्ट जो coolant का है वो आपके केबिन में आ जाएगा हीटर के थ्रू। फिर भी आपकी गाड़ी कूल नहीं होती है और मार्क अभी भी आ रहा है overheating का, तो आपने क्या करना है, अपनी गाड़ी लगानी है साइड पे और चेक करना है आपकी गाड़ी का फ़ैन काम कर रहा है या नहीं। आप अपनी गाड़ी को आइडियल स्पीड में रोकिए और अपनी गाड़ी को स्टार्ट रहने दीजिए और आवाज़ सुनिए कि आपका फ़ैन चल रहा है या नहीं। अगर आपका फ़ैन चलता है गाड़ी का तो आवाज़ आती है, क्योंकि फ़ैन का चलना इतना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमारी गाड़ी को प्रॉपर एयर फ्लो नहीं मिल पा रहा, तब एक फ़ैन ही एक ऑप्शन रह जाता है जो कि हमारे जो है radiator को ठंडा करता है। तो ये चलना काफ़ी ज़रूरी है। और फ़ैन नहीं चल रहा तो एक बड़ी दिक्कत है, आपको फ्यूज़ बॉक्स चेक करना पड़ेगा और मोटर अगर ख़राब है तो आप उस टाइम कुछ नहीं कर सकते। तो आप इतना कर सकते हैं कि आप अपनी radiator पे पानी डाल के उसको कुछ समय के लिए ठंडा कर सकते हैं। और जैसे आप ट्रैफिक से बाहर जाते हैं तो आपकी ये प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि ज़रूरत नहीं होती उस टाइम पे फ़ैन की, क्योंकि हवा के प्रेशर से हमारा जो radiator है कूल हो जाता है। ट्रैफिक से बाहर निकलने के लिए आप अपने radiator में पानी डालिए और उस गाड़ी को ठंडा करने की कोशिश करिए। अगर फ़ैन ख़राब है तो पानी से ठंडा करने के बाद उसे ज़्यादा एक्सेलरेट ना करिए, क्योंकि जितना अमाउंट में आपका फ्यूल बर्न होगा उतनी अमाउंट में आपकी हीट प्रोड्यूस होगी जो आपके इंजन को गर्म करेगी। आप विदाउट एक्सेलेटर के गाड़ी चलाने की कोशिश करें। ट्रैफिक से निकलने के बाद ये समस्या नहीं रहेगी आपकी overheating की, लेकिन आपने फ़ैन को सही कराना काफ़ी ज़रूरी है। अपने मैकेनिक से आप फ़ैन सही करवाइए, सर्विस सेंटर में जाके फ़ैन सही करवाइए। overheating का सिग्नल आ जाने के बाद मैं ये कहूँगा कि आपको गाड़ी बिल्कुल नहीं चलानी है। हाँ, अगर आपको ऐसा लगता है कि एक किलोमीटर के आसपास आपको मैकेनिक मिल जाएगा या फिर सर्विस सेंटर मिल जाएगा जहाँ पर आपको अपनी गाड़ी रिपेयर करवा सकते हैं, तो इतना चल सकता है कि आपकी गाड़ी एक किलोमीटर चल सकती है। तो आप इंश्योर करिए कि आपकी गाड़ी हाई आरपीएम में ना चले। तो दोस्तों ये थी कुछ बेसिक चीज़ें, ये चीज़ें आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप अगर गाड़ी चलाते हैं ऐसी सिचुएशन आपके सामने आती है तो आप इसे हैंडल कर पाएँ। और ये जानना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि कोई मैकेनिक ऐसे होते हैं जो आप लोगों को बेवकूफ़ बना के आपसे ज़्यादा पैसे ठग लेते हैं और आपको इन चीज़ों का पता रहेगा पहले से ही, तो ये सिचुएशन आपके सामने आने नहीं वाली है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप ज़रूर इसे लाइक कीजिएगा। आपका लाइक और कमेंट हमें मोटिवेट करता है और ऐसी वीडियो बनाने के लिए। सो, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ बहुत जल्द। तो तब तक के लिए बाय बाय।